मान्या देख जी, मैं राश्पती जी के अभिभाशन पर धन्यवाद देने के लिए खड़ा हूँ. समसत के इस नए भवन में जबादनिय राश्पती जी, हम सब को संभुधित करने के लिए आई. और जिस गवरव और सम्मान के साथ सइंगौल पूरे प्रोसेशन का लेटरूप को करने के लिए और हम सब उसके पीशे पीचे चल दाएज़े हैं. नए सदन में ये नई परंपरा भारत के आज़ादी के उस पवित्र पल का पतिवीम जब साक्षी बनता है, तो लोगतंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाते हैं. ये पचतरवा गणतंत्र दिवस, इसके बाद संसत्त का नया भवन, साइन गौल की अगुवाई, ये सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था. मैं जब वहां से पुरे कारकम को भाजे जारी कर रहा था, यहां से तो उतना हमें भव्यता नजर नहीं आती हैं, लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा बनन उपस्थेती में राश्पति उप्राश्पति जिवराद हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला वद्रश्य हमेशा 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 यहां आती हैं, जिन मानिय करीब 60 से ज़्यादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार पस्ताव पर अपने विचार रखे हैं, मैं विनम्बवा के साथ अपने विचार व्यक्ते करने वाले सभी अपने मानिय सांसद गण का आभार व्यक्ते करता हूं, मैं विशेशुप से विपक्ष ने जो संकल्प लिया है, उसकी सराहना करता हूं, उनके भाषन के एक एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है, कि नोंने लंबे अर्शे तक बहां रहने का संकल्प लिया है, अब कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे, वैसे ही कई दसक तक, वहां बैठने का आपका संकल्प और जन्ता जनार्दन तो इश्वर का रूप होती है, और आप लोग जिस प्रकार से इन दिनों महनत कर रहे हैं, मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जन्ता जनार्दन आपको जरूर आश्रवाद देगे, और आप आप जिस सुचाई पे हैं, उससे भी अधिक उन्चाई पर जरूर पहुंचेंगे, और अगले चुनाओं में दर्शक गिसा में दिखेंगे। अधिरान जी इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या? आप आपने इनी चीजों को पचाया है आपने से बहुत लोग चुनाओ लड़ने का होसना भी खो चुके हैं और मैंने सुना है मैंने सुना है बहुत लोग बहुत लोग पिछली बार भी सीट बडली इस बार भी कुछ सीट बदलने के फिराक में है और मैंने सुना है बहुत लोग अब लोकसाबा के बजाए राजसाबा में जाना चाहते हैं तो शित्यों का आकड़न करके वो अपना अपना रास्ता ढूंड रहे हैं अधन्य अधक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से तथ्षों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राश्पती जी ने प्रस्तावेज हैं और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश किस स्पीड से प्रगज्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तावर हो रहा है उसका लेखा जोखा आधनियरास्पती जी ने प्रस्तुत किया है अधन रास्पती जी ने भारत के उजवल भविश्य को ध्यान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सबका ध्यान केंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समर्द होंगे हमारा देश उतना ही समर्द होगा उतना ही तेजी से सम्रुद्ध होगा और उन्हों ने इन चार स्तंभ Nepal का उलेख करते विए देश की नारी शक्ति देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईभेहन और देश के हमारे किछान, हमारे मस्वारे, हमारे प्रशुपाला कौ उनकी चक्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से राष्ट के विख्सीद भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है उसका स्पष्ट दिशा निर्देश आदरी रात्पदी ने कहा है इस जाया है कर देश कि अनके सभी नारी नहीं होती हुए कब तक प्रुकुड में सोचते रहोगे कब तक सनाज को पाटते रहोगे सब सिमा करो सिमा करो पहुत तोड़ा देश को आधनी अद्दक जी अच्छा होता कि जाते जाते तो कम से कम इस चर्चा के धर्मयान कुछ सकारात्मक बाते होती हैं कुछ सकारात्मक सुझाव आते हैं लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझता रहा है उसको बार बार दर्द होता कि यह दशा है इनकी सोचने की मर्यादा एकनी है अधने देख जी नेता तो बदल गया है लेकिन टैप रिकरडर वही बज़ रही है वही बातें कोई नई बात आती नहीं और पुरानी ढपली और पुराना राग वही चलता रहता है अपका चुनाव का वरस्ता थोड़ी मेहनक करते कुछ नया निकाल करके लाते जंता को जरा आप संदेश देपाती उसमें भी खेल गया आप सलिए यह भी मैं सिखाता हूं अधर नियों देख जी आज विपक्षी की जो हाला फुगी नहीं इसकी सबसी दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाहित्व को निभाने में भी विपूरी तरह विफल गए और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दि हैं इसलिए हर बार यह करते रहें कि और पी विपक्षिस पेजस भी लोग हैं उनको दबा दिया जाए हैं हाउस में कई यंग हमारे मानने सामसद गण हैं उत्सा भी उमंग भी हैं लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जा हाउस को ही चलने नहीं दिये गए हैंने एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्षान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी संसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता हूं कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्षि बहुत जरूरत है देश ने जितना परिवारबाद का खाम्याजा उठाया है और उसका खाम्याजा खुद कॉंग्रेस ने भी उठाया है अब अधिर बाबु की हाला दम देख रहे हैं वहना ये समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारबाद की सेवा तो कड़ी पड़ती है अधिर अधिर जी अब हालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिफ्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पाटी से ही सिफ्ट कर गए ये सब परिवारबाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्त बार बार लॉंच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नवबत आ गए अरे दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कहते दुकान फोली है सब जगा इस भी पोलते हैं दुकान को ताला लगने की बाट आए यहां हमारे दादा अपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैठे बैठे कॉमेंट कर रहे हैं परिवारवात की मैं जरा समझा देता हूं आप कुना अध्यक महुद है जरा समय ले रहा हूं आचे हम किस परिवारवात की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवारवात नहीं कहा है हम परिवारवात की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्रास्विक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोग ही करते हैं वो परिवार बात है न राजनाजी की कोई पुलिटिकल पार्टी है न अमिच्छाह की कोई पुलिटिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित रही है लोग तंत्र में पार्टि अने एक परिवार के दस लोग राजनिति भाए कुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नव जवान लोग आएं हम भी चाहते हैं कि इसकी चर्चा खरिए हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है देश के लोग तंत्र के लिए परिवार वादी राजनिति परिवारिक पार्टियों की राजनिति यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं उसको तो मैं स्वागत करूँगा दस लोग प्रगदी करें मैं स्वागत करूँगा देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आए स्वागत ही होगे हैं सवाल यह है कि परिवार ही पार्टिया चलाती है पक्ता है यह द्यक्ष नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह लोग तंत्र का खत्रा है और इसलिए अच्छा हुआ दादा तैंक्यो यह विशे कभी बोलता नहीं था आज बोल दिया पेले आधरने अध्यक जी एक ही प्रोड़क को बार बार लॉंच करने का भरपूर प्रयास हो रहा है अधेन अध्यक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांग्शाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तयारी नहीं है और कॉंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डेवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इन इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल हम कहते हैं आतमंदिर भार भारत कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल हम कहते हैं वोकल फॉर लोकल कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल हम कहते हैं बंदे भारत ट्रेल कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल हम कहते हैं संसाज की नहीं हमा कॉंग्रेस के भी कैंसल है यहने बहरान हुई है कोई मोधी की उपलब दिया नहीं है देश की उपलब दिया इतनी नफरत कब तक पाले रखोगे और उसके कारण देश की सफलता है देश के अच्वेंट कि उसको भी कैंसल करके आप बैठ गया अधेन अधिक जी राश्पति जी ने विक्सिद भारत के रोड मैप पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा की है अर्थ ववस्ता की मुल्भूज जो आधार है उसकर की बारीकी से चर्चा की है और भारत की मजबूत अर्थ ववस्ता को आज पुरी दुनिया सरा रही है पुरी दुनिया उससे प्रभावित है और जब विश्व संकर से गु और ज्यादा अच्छा लगता है जी 20 समीट के इंतर सारे देश ने देखा है कि पुरा विश्व भारत के लिए क्या सोथा है क्या कहता है क्या अधार क्या और इन सारे दस साल के कारकाल के अनुभव के अधार पाद आज की मजबूत और फिववस्ता को देखते विए जिस तेज गती से भारत विकास कर रहा है उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विश्वाद से कहता हूँ और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टम्ब है आरत दुनिया की तीसरी बड़ी आर्टिक प्राप प्रादा और यह मोदी की गारंटी है माणिय अद्धिक जी उनको पहले मोका नहीं दिया था क्या सबको मोका दिया है ना आद्धिक जी जब हम जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ति बन करके उगरेगे कहते हैं तो हमारे विपक्ष में बैठे कुछ साथी कैसा कुतर्ग देते हैं वो कहते हैं इसमें क्या है यह तो अपने आप हो जाएगा क्या कमाल है आप लोगों के मोदी का क्या है यह तो अपने आप हो जाएगी मैं जरा सरकार के भूमी का क्या होती है कि सदन के माध्यम से देश को और विशेश करके देश के युवा मन को बताना चाहता हूं देश की युवा शक्तियों को बताना चाहता हूं कि होता कैसे है और सरकार की भूमी का क्या होती है आदेने अद्दक जीन, दस साल पहले, 2014 में, फर्वरी महिने में, जो इंट्रिम बजेट आया था, उसे में कौन लोग बैठेते, आपको तो मालूम है, देश को भी मालूम है, जो दस साल पहले इंट्रिम बजेट आया था, उसे पेश करते सबाए, उस समय के वित्मंत्री ने जो कहा था, मैं उसको कोट कर रहा हूँ, और एक एक शब्द बड़ा मुल्यवान है, जब आप लोग कहते हैं, कि तो अपने आप तीसरे नंबर पर जा ही जाएगा, ऐसा कहते हैं, उनको जड़ा समझना चाहिए, यह उन्होंने क्या कहा था, I now wish to look forward and outline a vision for the future, vision for the future, पुरे ब्रह्मान के सबसे बड़े अर्थास्त्री बोलता है, I now wish to look forward and outline a vision for the future, आगे कहते हैं, I wonder, how many have noted the fact that India's economy in terms of the size of its GDP is the 11th largest in the world, एने 2014 में 11 नंबर पहुँचने पर क्या गवरोगान होता था, आज पांच पर पहुँच गए, और आपको क्या हो गवराएं, आधनी अध्यक जी, आधनी अध्यक जी, मैं आगे पढ़ रहा हूं, गोगई जी थैंक जी आपने अच्छा कहा, मैं आगे पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिए, साथियों ध्यान से सुनिए, उन्होंने कहा था, is the 11th largest in the Walla, बड़ा गवरव का बाद था, there are great things in the store, हागे वो कह रहा हैं, कह रहा, there are great things in store, फिर आगे कहते हैं, there is a well-argued view, that, in the next three decades, in the next three decades, India's nominal GDP will take the country to the third rank after the US and China, उस समय के ब्रह्मान के बड़े अर्थसात्री कह रहे थे, कि तीसरे नंबर पर, तीस साल में हम पहुँच जाएंगे, तीस साल, और फिर कहा था ये मेरा विजन, जो मैं, बहुट लोग हैं, जो ये ख्याला में रहते हैं, वो ब्रह्मान के सबसे बड़ी अर्थसात्री है, ये लोग 2014 में कह रहे हैं, और विजन क्या देखते हैं, तीसरी अर्थववस्ता की बात, ये इनकी सोच, ये इनकी मर्यादा, सपना भी देखने का सामर्थे खोच चुके थे लोगे, शंकल तो दूर की बात थी, तीस साल का इंतजार करने लिए मेरे देश की उवा पीड़ी को एक कहकर रहे गए थे, लेकिर हम, आज आपके सामने विश्वास से कड़े हैं, इस पवित्र सदर में खड़े हैं, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, कि तीस साल हम नहीं लगने देंगे, ये मोदी की गरंटी है, मेरे तीसरे कारकाल में, देश, दुनिया की तीसरी आर्थिक शक्ती पंजाएं, कैसे लक्ष रखते हैं, कि सोच कहां तक जाना थी, दया आती है, और आप लो, ग्यारा नंबर पर बड़ा गर्व कर रहे थे, अब पास नंबर पहुचा दिये जी, लेगिन अगर ग्यारा पर पहुचने से आपको खुशी होती थी, तो पांच नंबर पहुचने पर भी खुशी होती होनी चाहिए, देश पांच नंबर पर पहुचा, आपको खुशी होनी चाहिए, किस बिमारी में फसे पड़े हो, आधनिया अध्यक जी बाजपा सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं हमारा हौंसला कितना बड़ा होता है वो आज पूरी दुनिया देख रही है राधनिय अध्यक जी एक कवाहा कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती है नव दिन चले अधाई कोस और मुझे लगता है कि ये कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशित कर देती है ये कॉंग्रेस की सुस्तरबतार का कोई मुखाबला नहीं तो आपको का ज्यासर है अध्देश में अध्देश में अध्देश में जिस रप्तार से काम हो रहा है कॉंग्रेस सरकार इस रप्तार की कल्पना भी नहीं कर चाती है आध्रनी अध्देग जी आध्रनी अध्देग जी हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए और शहरी गरीबों के लिए असी लाग पके मकान शहरी गरीबों के लिए बने कॉंग्रेस अगर कॉंग्रेस की रप्तार से घर बने होते तो क्या हुआ होता मैं इसका हिसाब लगाता हूँ अगर कॉंग्रेस की जो रप्तार थी उस प्रकार से चला होता तो सो साल लगते इतना काम करने में सो साल लगते पांच पीडिया घुजर जाती आध्रने अध्देग जी दस वर्ष में 40,000 किलोमेटर रेलवे ट्रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रप्तार से देश चलता इस काम को करने में 80 साल लग जाती है एक प्रकार से चार पीडिया घुजर जाती है आध्रने जत्यक जी हमने 17 करोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं 10 साल का हिटाब दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और 60 साल लग जाते तीन पीडियां दुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है अधिक जी अधिक जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कबरेज 40 परसंट से 100 परसंट तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती है तो यह काम होते होते 60-70 साल और लगते हैं और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता आधिन यर्दिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत उक्षान हुआ कॉंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया भी अपने आप को शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कमंतर आखते गए छोटा आखते गए आदेनियतिक जी देश के नागरिकों के लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूँ उनको जरा चुबन होगी लेकिन पंद्रह अगस्त लाल कीले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जरा पड़ता हूं लाल के लेसे भारत के प्रतम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पत रहा हूं नहरू जी नए उन्हेंने कहा था, हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है, हम इतना काम नहीं करते थे, जितना की इरोप वाले, या जपान वाले, या चीन वाले, या रूस वाले, या अमेरिका वाले करते हैं, यह नहीरू जी लाल के लिए से बोल रहे हैं यह ना समझे यह ना समझे यह ना समझे कि वह कौमें कोई जादू से खुशाल हो गई वह मैनत से हुई है और अक्ड से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रति सोच थी कि बारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि बारतिया कम अक्रे के लोग होते हैं और आदनी अद्धक जी इंद्रा जी की सोच भी उससे जादा अलग नहीं थी इंद्रा जी ने जो लाल के लिए से लाल के लिए से 15 अगस को कहा था लाल के लिए से 15 अगस को इंद्रा जी ने कहा था बुर्भाग्यवश हमारी आदत ये हैं कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गर्ष्ट हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम ना उम्मीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखतर के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस का एकदम सटी का आकलन होना की आखता है कॉंग्रेस के शाही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसा ही समझते थे कि के वी से वैसे ही और आज भी आज भी वही सोच देखने को मिलती है कि मानिय अद्धिक जी कॉंग्रेस का विश्वाद हमेशा शुर्प परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले बानुमती का कुनबा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलो रहे करने लग गए कॉंग्रेस के लोगों ने नया नया मॉर्टर मेकेनिक का काम सिखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ज्याम तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूँ है अलाइन्स का ही अलाइन्मेंट बिकड़ गया इनको अपने इस कुनवेवें अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो यह लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगे आदेन्य अत्यक जी हमें देश के सामर्थे पर भरोसा है हमें लोगों की शक्ति पर भरोसा है आदेन्य अत्यक जी देश की जन्ता ने हमें जब पहली बार सेवा करने का आउसर दिया तो हमने पहले कारकाल में यूपिये के समय के जो गड़े थे वो गड़े भरने में हमारा कापी शमय और शक्ति लगी हम पहले कारकाल में वो गड़े भरते रहे हमने दूसरे कारकाल में नए भारत की नीव रखी और तीसरे कारकाल में हम विक्सित भारत को मिरमान को नई गड़ी देंगे पहले कारकाल में हमने स्वच्च भारत उज्वला आईश्मान भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसे प्रकार से सुगम में भारत बीजिटल लीनिया ऐसे कितने ही जनहित के कामों को अभियान का स्वरूप दे करके आगे बढ़ाए टैक्स व्यवस्ता आसान हो इसके लिए जी एस्टी जैसे निर्णा लिए और हमारे इन कामों को देख करके जनता ने भरपूर समर्थन दिया जनता ने बहुत आशिरवाद दिये पहले से भी ज्यादा आशिरवाद दिये और हम हमारा दूसरा कारकाल प्रारंब हुआ दूसरा कारकाल संकल्पों और बच्चनों की पूर्ति का कारकाल रहा हुआ जिम उपलब्दियों का देश लंबे समय से इंतजार कर रहा था वो सारे काम हमने दूसरे कारकाल में पूरे होते देखें हम सबने हम सबने तिन सो सक्तर खतम हुएते हुए देखा इनी मान्य सांसदों के आखों के सामने और उनके बोड की ताकत से तिन सो सक्तर गया नारी शक्ति बंदन अधिनियम ये दूसरे कारकाल में कानून बना अधिनिया देख जी अंतरिक से लेकर के ओलेंपिक तक ससक्त रबलों से संसद तक नारी शक्ति के सामर्थ की गोंज़े लेकर अधिन आरी शक्ति के ससक्ति करन को आज देश ने देखा है आदनिय दिख जी उत्तर से दक्षिन तक पूरब से पस्चिन तक लोगों ने बसकों से अटकी भटकी लटकी योजनाओं को समय बद्द तरीके से पूरे होते हुए आदनिय दिख जी अंग्रेजी सासन के पूरारे दंद प्रधान कानूनों से हम प्लीच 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 मानने सदक्सरगन सदन के नेता बोल रहे हैं आपको प्लीच आ समझाई सदन के नेता बोल रहे हैं आपको मैंने सबको प्रयाब समय प्रयाब अउसर दिया था यह तरीका गलत है यह में मर्यादा बनागे रखना पड़ेगा प्लीज बेटे-बेटे कोई टिप्टी नहीं करेगा प्लेच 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 नो गलत तरीका गलत तरीका माने प्रदामनती जी अब यह तरीका है क्या आपका हो ख्लेच जोज थाई प्लेच चो से लो गलत तरीका का है क्लेच कहिた अंवा थाई तरीका है अग्री जी शाथन के पुराने कानून जो दंड प्रधान थे उन दंड प्रधानों के कानूनों से हट करके हमने न्याई सहीता तक प्रज़त है हमारी सरकार ने सेंकड़ों ऐसे कानूनों को समाप्त किया जो अप्रासंगी हो गए थे सरकार ने 40,000 से जानदा कंप्लाइंसिस खटम कर दिये आदन्य देख जी भारत ने अम्रुद भारत और नमोद भारत त्रेनों से भविष्य के उन्नति के सपने से खादरिन अद्रग जी देश के गाउं गाउं ने देश के कोटी कोटी जरों ने विक्सित भारत के संक्तर प्रियात्रा देखी हैं और सेचुरेशन के पीछे कितनी महनत की जाती हैं उसके हग की चीज उसको मिले उसके दर्वाइजे दस्तक दे करके देने का प्रयास देश पहली बार देख रहा है आदेने देख जी भगवान राम आदेने देख जी भगवान राम ना सिर्फ अपने घर लोटे बलकि एक ऐसे मंदिर का निर्मान हुआ जो भारत की महान साथ सदिक परंपरागो नई उर्जा देता रहेगा आदानियत देख जी अब हमारी सरकार का तीसरा कारकाल भी बहुत दूर नहीं है जादा से जादा सो सवा सो दिन बाती है और अपकी बार पुरा देश कह रहा है अपकी बार हरके जी भी कह रहे हैं लेकिन अद्धिक जी मैं आम तोर पर कि आंकड़े आंकड़े के चक्र में नहीं पड़ता हूं लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाच एंडिये को चार सो पार करपा ही के रहेगा लेकिन भारतिये जनता पार्टी को तीन सो सत्तर सीट अबस्य देगा पीजेपी को तिन सो सत्तर सीट और एंडिये को चार सो पार सवा की कारवाई इस विशे की समातिक तो बढ़ा दी जाये अधिने दिग जी हमारा तीसरा कारकाल बहुत बड़े फैंसलों का होगा मैंने लाल के लिए से कहां था और राम मंदीर प्रांतिक्षा के समय भी मैंने उसको दोहराया था मैंने कहां था देश को अगले हजार वर्षों तक सम्रुद्ध और सिद्धी के शिखर पर देखना चाहिए तीसरा कारकाल अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नीव रखने का कारकाल था खादेने अतिक जी मैं भारत वासियों के लिए उनके भविश्य के लिए बहुत ही विश्वास से भरा हुआ है मेरा देश के 140 करोड नागिकों के सामर्थे पर अपार भरोसा है मेरा बहुत विश्वास है दस वर्षों में पचीश करोड लोग गरीबी से बहार आए यह सामर्थे रहाता है कि अधन्य अध्यक जी मैंने हमेशन कहा है कि गरीब को अगर साधन मिले गरीब को अगर सांसाधन मिले गरीब को अगर स्वाभिवान मिलें तो हमारा गरीब गरीबी को परास्थ करने का सामर खरत और हमने वो रास्था चुना और मेरे गरीब भायों ने गरीबी को परास करके दिखाया है और इसी सोच के साथ हमने गरीब को साधन दिये संसाधन दिये सम्मान दिया स्वाभी मान दिया पचास करोड गरीबों के पास आज बैंक खाता है कभी वो बैंक से भुदर नभी खाता है चार करोड गरीबों के पास पक्का घर है अर उसके स्वाभी मान को एक नया सामर्थ देता है ग्यारा करोड से अधिक परिवारों को पीने का शुद्ध जल पानी नल से बिल गरीबों को आईशमान भारत कार्ड मिला है भर में कोई भी बिमारी आ जाएं उस बिमारी के काम फिर से वो गरीबी के तरब लोड़क ना जाएं उसको भरोसा है कितनी भी बिमारी क्यों आ जाएं मोधी बैठा है असी करोड लोगों को मुप्त अनाज की स्विधा दी दरी ले आधनी अधनी अध्यक जी मोधी ने उनको पूछा जिनको पहले कोई पूछता तक नहीं था देश में पहली बार रहडी पड़ी वाले साथ्जों के बारे मैं सोचा गया ये इम स्वानी धी योजना से आज वो ब्याज के चकर से बहार मिकले introduction बैंक से पैसे लेकर अपने कारूबार को बरा रहे है देश में पहली बार हाथ का हुनर जिनका सामर्त है जो राश्ट का निर्मान भी करते हैं ऐसे मेरे विश्वकर्मा साथियों के बारे में सोचा गया उनको अधुनिक टूर अधुनिक ट्रेनिंग पैसों की मदद विश्वक मार्केट उनके लिए खुल जाए यह मेरे विश्वकर्मा भाईयों के लिए हमें का देश में पहली बार है पीवी टीजी यानि जन जातियों में भी अतीप पीछिडे जो हमारे भाई बहने संख्या कल्या बहुत कम है भी वोट के हिसाब से किसे को नजर नहीं जाती हैं हम वोट से पढ़े हैं हम दिलों से जुड़े हैं इसलिए इसलिए पीवी टीजी जातियों के लिए पीम जन्मन योजना बना करके उनके कल्यार का अंबिशन मोड में काम उठाया है इतना ही नहीं सरहत के जो गाउं थे जिनको आखरी गाउं करके छोड़ दिया गया था हमने वह आखरी गाउं को पहला गाउं बना करके विकास की पुरी दिशा बदल देख जी मैं जब बार-बार मिलेट्स की वकालत करता हूं मिलेट्स की दुनिया के अंदर जाकर के चर्चा करता हूं जी ट्वेंटी के देशे को साथ लोकों के सामने गर्व के साथ मिलेट्स प्रवस्ता हूं उसके पीशे मेरे दिल में तीन करोर से जादा मेरे छोटे किसान है जो मिलेट्स की पेटी जरते हैं इंता कल्यान इससे हम जुदे को आधिनियोध जी办 के जब में वोकल। फॉर लोकल की बात करता हूं कि जब मैं में एंडिया की बात करता हूं तstem मैं कोरो ग्रहुद्योग लगुद्योग, कुटिरुद्योग उससे जुड़े हुए मेरे लाखों परिभारों के साथ उनके कल्यान के लिए सब्सक्राइब आदेनिया देट जी खादी कॉंग्रेस पार्टिन दोसको भुला दिया सरकारों ने भुला दिया आदे खादी के ताकत देने में शबलता प्रवग आगे बढ़ा हूं क्योंकि खादी के साथ हैंडलूं के साथ करोडों बुनकरों की जिन्दगी लगी हैं तो उनके तल्यान को देखता है आदेनिया देख जी हमारी सरकार हर कौने में गरीबी को निकालने के लिए उनके गरीब को समर्द्द बनाने के लिए अनेक इबित प्रयासओ को कर रही है चीन के लिए वोट बैंक ही था उनके लिए उनका कल्यान सम्भव नहीं था हमारे लिए उनका कल्यान राष्ट का लिए और इसलिए हम उसी राष्टे पर चलक भ़ण के लिए हादियने दिक जी, कॉंग्रेस पार्टी ने, यूपिय सरकार ने, OBC समुदाय के साथ भी कोई न्याय नहीं किया, अन्याय किया, इन लोगों ने OBC नेताओं का अपमान करने में कोई कोर कसन नहीं छोड़ी है, कुछ दिन पहले, जब करपुरी ठाकोर जी को भारत रत न दिया, हमने वो सम्मान दिया, लेकिन याद करिये, उस करपुरी ठाकोर, अती पिछडे सबाज से, OBC सबाज के उस महापुरुष के साथ क्या वहवार हुआ था, किस प्रकार से उनके वह सब जुल्म गए, 1970 में, बिहार के मुख्य मंत्री बने, उनको पत से हटाने के लिए, कैसे कैसे खेल खेले गए थे, उनकी सरकार अस्थिर करने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया था, हादी ने दिख जी, कॉंग्रेस को अतीप पिछड़े वेक्ति बरदास्त नहीं हुआ था, 1987 में, जब कॉंग्रेस के पास, पूरे देश में उनका जंडा फैरता था, सत्ता ही सत्ता थी, तब उन्होंने करपुरी ठाकुर को प्रती पस्कें वेता के रुपे स्विकार करने से बना कर दिया, और कारण क्या दिया, वो समिधान, समिधान का सम्मान नहीं कर सकते, जिस करपुरी ठाकुर ने पुरा जीवन लोगतंत्र के सिधानतों के लिए समिधान की मर्यादाओं के लिए खपा दिया, उनका अपमान करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया था, आधर्निय अद्धिक जी, कॉंग्रेस के हमारे साथियों को, आजकल इस पार बहुत चिंता जताते हैं कि सरकार में OBC कितने लोग हैं, कितने पत्पर कहां हैं, उसके हिसाथ किताब परते रहते हैं, लेकि मैं हराम हूँ, उनको इतना सबसे बड़ा OBC नजन नहीं आता है, यहां आखे पन करके बैठ जाते हैं, हाँ देख जी, जरहां मैं यह दुनिया भर की चीज़े करते हैं, मैं कहना चाहता हूँ, यह, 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 यूपिये के समाएं, एक एक्स्ट्रा कॉंस्टिटूशनल बॉडी बनाए गई थी, जिसके सामने सरकार की कुछ नहीं चलती थी, नेशनल एड़वाजरी काउंसिल, जरहां कोई निकाल करके देखें, इसमें क्या कोई OBC था क्या, जरहां निकाल करके देखिए, इतने बड़ी बड़ी पावर्फुल पाड़ी बनाए थी, और वो देखेंट कर रहे थे, आधनिया अध्यक जी, पिछले 10 वर्सों में, नारी शक्ति के ससक्तिकरण को ले करके, अनेक वीद कदम उठाए गया, नारी के नेत्रुक में, समाज के ससक्तिकरण पर काम किया गया है, आधनिया अध्यक जी, अब देश की बेटी, हिंदुस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है, जहां देश की बेटियों के लिए दरवाजे बंद हो, आज हमारे देश की बेटियां, फाइटर जैट भी उड़ा रही हैं, और हमारे देश की सिमाओं को भी सुरक्षित रखाई हैं, आदर्णियां, अध्यक्षित मुद्धे, ग्रामीन वबस्ता, अर्थ वबस्ता हमारी है, विमन सेल्फ हेल्प ग्रूप, दस करोड बहने जुड़ी हैं, और आर्थिक गतिविती करती हैं, और ग्रामीन अर्थ वबस्ता को, वो नई ताकत दे रही हैं, और मिजे आज खुशी है, इन प्रयासों का परणाम है, कि आज करीब करीब एक करोण लगपती दिदी, आज देश्वर्णियां और जब मैरी उनसे बात होती है, उनका जो आत्मी स्वाथ देखता हूँ, मरा पक्का विश्वाथ हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं, आने वाले हमारे कारकाल में, तीन करोण लगपती दिदी हमारे देश के अंदर देखें, आप कल्पना कर सकते, गाहों के अर्थ बवस्ता को कितना बड़ाव हो जाएगा, आज देश्वर्णियां देश्वर्णियां जो पहले सोच थी, समाज की घर में गुश गई थी, दिमाग में भी गुश गई थी, आज वो सोच कितनी तेजी से बदल रहे हैं, थोड़ा सा बारी की से देखेंगे, उधर में पता चलेगा कितना बड़ा, सुखत बदलावा रहा हैं, पहले, अगर बेटी का जन्म होता था, तो चर्चा होती थी, अरे, खर्चा कैसे उठाएंगे, उसको कैसे पढ़ाएंगे, उसके आगे की जिन्गी का, एक प्रकार थे, कोई बोज है, इसी चर्चा ही हुआ करती थी, आज बेटी पैदा होती है, तो पूछा जाता है, अरे, सुकन्या समरुद्य अकाउंट खुला कैंने खुला, पटलावा, पहले सवाल होता था, प्रेगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाओगे, पहले ये बात होती थी, प्रेंगनेंट होने पर नोकरी नहीं कर पाओगे, आज कहा जाता है, 26 हपते की पेड़ लीव, और बाद में भी अगर चाहिए, मिलेगी, ये बढ़ला होता है, पहले समाज में सवाल होते थे, कि महिला होकर नोकरी क्यों करना चाहती हो, क्या पत्री कि सवाल होते थे, आज, आज, लोग पूछ रहे हैं, मडम, आपका जो स्टार्ट अफ है न, बहुत प्रगतिर कर रहा है, क्या मुझे नोकरी मिलेगी? आज, पूछा जाता है, बेटी की उम्र बढ़ रही है, शादी कप करोगे? बेटी की उम्र बढ़ रही है, शादी कप करोगे? आज, पूछा जाता है, बेटी, पर्शनल और प्रोफेशनल, दोनों कामों को संतुलिक कितना बढ़िया करती हो, कैसे करती हो? आज, पूछा जाता है, आज, पूछा जाता है, आज, पूछा जाता है, तो घर के मुख्या को बलाईए, ऐसा कहते थे, आज, किसी के घर जाते हैं, तो घर, महिला के नाम पर, बिजली का बिल उसके नाम पर आता है, पानी, गय सब उसके नाम पर, तो परिवार के मुख्या की जगा, आज, मेरी माता ये बहन से, ये बढ़लाव, ये बढ़लाव, अमरुतकाल में, विच्सीद भारत का हमारा जो संकल्पन है, इसकी एक बहुत की शक्ति के रुपे उफरने वाला है, और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूँ, आदर ने देखने होता है, किसानों के लिए आँशू भाने की आदर मैंने बहुत देखी है, किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है, यह देश ले देखा है, कॉंग्रेज के समय कि कृस्वी के लिए कूल वार्सिक बजट होता था पचीस जार करोगी है, आदर ने देख जी, हमारी सरकार का बजट है समाल लाक करोगी है, आदर ने देख जी, कॉंग्रेज ने अपने दस साल के कारकाल में, साथ लाक करोड उप्या का धान और गेहूं किसानों से खरीदा था, हमने दस वर्स में करीब अठारा लाक करोड का धान गेहूं, कॉंग्रेज सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीदी नामक मात्र कभी कहीं की हो तो की हो, हमने सवा लाक करोड उप्य से व्यधिका दलहन और तिलहन की खरीदी आ है। हमारे कॉंग्रेज से साथियों ने पी-एम किसान सम्मान निदिकम मड़ा हुजाया। और जब मैंने मेरी पहली टम में योजना शुरू की थी, तो मैं ज्याद है कि जूठा नेरेटूब की जो फैशन चल पड़ी है, गाउं में जाके कहा जाता था। कि देखिये, ये मोधी के पैसे मत लेना, ये चुनावे एक बार जीद गया, तो सारे पैसे ब्याद सम्मेत तुम से वापिस बागेंगा। ऐसा जूठा लाए जया था। किसानों को इतना मुरग बनाने की कोशिश की गई थी। आदानिय अदक जी, पी एम किसान सम्मान निधी, दो लाग असी हजार करोड रुपिये, हमने भी देखिये। पी एम फसल भीमाय होजना, तीस हजार रुपिया का प्रिम्याब, और उसके सामने, देड़ लाग करोड रुपिया मेरे किसान भाई जादों के देखिये। अपने सासनकाल में कभी मी मच्वारे पशुपालक की तो नामों निशान नहीं ता उनके काम में, पहली बार इस देख में मच्वारों के लिए अलग मंत्रा ले बना, पशुपालन के लिए अलग मंत्रा ले बना, पहली बार पशुपालक को मच्वारों को किसान क्रेडिक क कारोबार दिया गया ताकि कम व्याद से उसको बैंक से पैसा मिल सके वो अपना कारोबार बढ़ा सके किसानरों और मचुवारों इस चिंता फिर्फ जानवरों के नहीं होती है जिंदिके का महत्वपन हिस्सा है आर्थिक चक्र को चलाने में इन पशों के अभी बहुत बड़ी भूमिका होती है हमने फूट एंड माउथ डिसीज उससे भारे पशों को बचाने के लिए पचांस करोड से ज्यादा ठीके लगाए है आज भारत में युगाओं के लिए जितने नए अउसर बने है पहले कभी नहीं बने है आज पूरी वोकेबलरी बदल गई है शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं बिलते थे वो बोलचाल के सहज दुनिया में शब्द आ चुके हैं आज चारों तरफ स्टार्ट अप्स की दुन्ज है इनिकॉंस चर्चा में है आज डिजिटल क्रियेटर्स एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे सामने है आज घीग एकोनोमी की चर्चा हो रही है यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वकेबलरी है यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए नए परिवेश है नए पहचान के यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए अवसर बना रहे है दोजार चौदा से पहले डिजिटल एकोनोमी की साइज ना के बराबर बहुत जादा उसकी चर्चा भी नहीं थी आज भारत दुनिया की डिजिटल एकोनोमी है अग्रणी है लाखों युवा इससे जुड़े हैं और आने वाले समय में यह डिजिटल इंडिया मुव्मेंट जो है वो देश के नौजवानों के लिए अनेक अवसर अनेक अनेक रोजगार अनेक अनेक प्रफेशन्स के लिए अवसर लेकर के आने वाला है आधनिय द्रजी आज भारत मेडिन इनिया फोन दुनिया में पहुंच रहे हैं दुनिया में हम नमबर दो बन रहे हैं और एक तरफ सस्ता मोबाइल प्राप्त हुआ हैं और दूसरी तरफ सस्ता डेटा इन दोनों ने एक बहुत बड़ा रिवोलुशन लाया देश में और दुनिया में हम जिस कीमत में आज हमारे नवजवानों को ये प्राप्त करवा रहे हैं सबसे कम कीमत में करवा रहे हैं और वे कारण बना है हाच मडिनेनि या भ्यान रिकॉर्ड मैनुफेक्टिरी मिरिकॉर्ड एक्सपोट या देश देख रहा है आद्य लगजी ये सारे काम हमारे नवजवानों के लिए सबसे जादा रोजगार लाने काम हैं सबसे जादा रोजगार के आउसरत पईदा के लिए आदेने अधिक में होता है दस वर्ष में तुरिजम सेक्टर में अभूत पुर्व उच्छा लाया है हमारे देश में ये ग्रोथ और तुरिजम सेक्टर ऐसा है जिसमें कम से कम पुंजी निवेश में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने वला उसर है और सामाने से सा से ज्यादा संभावनाएवाला टूरिजम ख्यात्र है देस वर्ष में एरपोर्ट दोगुने बने भारत शिरब एरपोर्ट बने हैं सा नहीं भारत दुनिया का तीसरा बड़ा दोमेस्टिक एविशन सेक्टर भारत हम सब को खुशी होनी चाहिए भारत की जो एरलाइंस कंप नए एरट्राप की ओरुडर दिए इस हजाम नए एरठ्रॉप और जब सारे हवाज यहां परेंट होंगे सारे एरपोर्ट कितनी धंधंते होंगे कितने पाइलोड्स की जुरूपर देटिए। हमें क्रू मेंबर चाहिए कितने एंजिनीयर यह चाहिए कितने से ग्राउंड सर्विस के लिए लोग चाहिए याने रोजगारी के एक नए ने खेत्र खुलते जा रहे हैं कि एविशन सेक्टर भारत के लिए एक बहुत बड़ा नया आउसर बन करका है आधर निया दर्ग जी हमारी कोशिस नहीं है कि एकानोमी को हम कि फॉर्मलाइज करने की जिशा में मजबूती से कानोम थाए युवाओं को नोकरी भी मिले सोशल सिकूरिटी भी मिले इन दोनों को ले करके और आपने जिन बातों के अधार पर हम निर्ने करते हैं और देश पे भी माना जाता है वह एक होता है डाटा इपी एफो का इपी एफो में जो रेजिस्टन होता है दस साल में करीब अठारा करोड नए सक्काई बराए और वो तो चीज़ा पैसों से जुड़ा केल होता है उसके फेरदी नाम नहीं होते हैं मुद्रा लोन पाले वालों में आठ करोड लोग ऐसे हैं जिन्हों ने जीवन में पहली बार कारोवार अपना सुरू किया है और जब मुद्रा लोन लेता है तो खुड रोजगरी पाता है एक या दो और लोकों को भी रोजगरी देता है चोब उसका काम ऐसा हुआ है हमने लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को सपोर्ट किया है कि दस करोण महिला है ऐसे जी से जुड़ी जैसा मैंने का एक लाख लगपती दीदी एक करोड यह अपने आप में बहुत और मैंने जैसे कहा हम तीन करोड के कार्गर को है अधिने अध्यक जी कुछ आंकड़े हैं जो अर्थसाथरी समझता है अनुष हमाने मानवी भी समझता है कि 2014 से पहले के 10 वर्षों में इंफ्रास Departure के निर्माड में करीब करीब 12,0,0,5 का बजेट था 10 साल में 12,0,0 को बीते 10 वर्षों में इंफ्रास। Ch legislature निर्माड के अंदर बजेट 44,0,0,444,0. करोड रोजगार कैसे बढ़ते हैं इससे समय जाता है आदेने देख जी इस राशी से जितनी बड़े अमात्रा में काम हुआ है उसके काण इतने लोगों को रोजी रोटी मिलिये इसका आप अंदाज कर सकते हैं हम भारत को मैनिफेक्ट्रिंग का रिशर्च का इनोवेशन का हब बने ओ दिशा में देश की वाशक्ति को प्रोट्साइट कर रहे हैं ववस्ताइं विक्सित कर रहे हैं आर्थिक मदद के योज़ाएं बना रहे हैं आदेने अदेख जी एनरजी के ख्षेत्र में हमें वेशा डिपेंड रहे हैं एनरजी के सेक्टर में हमें आत्मंदिर पर होने की दिशा में बहुत कुछ करने की आवश्यक्ता है और हमारी कोशिश है ग्रीन एनरजी की तरफ हाइड्रोजन को ले करके हम बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें अभीत पुरुवन वेश उसी से दूसरा क्षेत्र है जिसमें भारत को लीड लेनी होगी वह है सेमिकंड़क्टर पिसली सरकारों ने जितने प्रयास किये प्रयास किये लेकिन सभलता नहीं में अब हम जिस्तिती में पहुंचे हैं मैं विश्वास से कहता हूं कि हमारे तीन दसक खराब भले हो गए लेकि कॉंटुबिशन करेगा इन सारे कारणों से अधरनी अधिक जी क्वालिटी जॉब की संभावनाएं बहुत बरने वाली है और जिसके कारण समाज में जैसे जैसे हमने एक अलग स्कील मिनिस्ट्री बनाई उसके पीचे ही तो यह है कि देश के नवजवानों को हूनर मिले औ और हम इंडिस्ट्री 4.0 उसके लिए मैंपावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की दिसामें काम करें आदेनिया देख जी यहां महंगाई को लेकर के काफी कुछ बाते की गई है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ से चाहिए आनी चाहिए इत्याद गव है कि जब भी कॉंग्रेस आती है महंगाई लाती है कि मैं कुछ वक्ते वे इस सब्सक्राइब में आज कहना चाहता हूं किसी के अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हो लेकिन हो सकता है हमारी बात जो समय नहीं पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समय समय का प्रयाश करेंगे कहा गया था कभी और किसने कहा था वह मैं बाद में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़ा से मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह statement of fact किसका है यह कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल के लिए से कहा था हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह समय की बात है उनने माना खलाल के रेशावी चारों तरब महिंगाई बढ़ी है अब इस वक्त कभी के 10 साल के बाद नहरुची के इस वक्त कभी 10 साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके सामझे रहता हूँ, आप लोग, मैं कोट बत रहा हूँ, आप लोग आजकल भी कुछ दिक्कतों में हैं, परेशानियों में हैं, महंगाई की वजह से, कुछ तो लाचारी है, पुरी तोर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में, हाला क की वो कावू में आएगी, दस साल के बाद भी महंगाई के यही गीत कहे गए थे, और ये किस ने कहा था, फिर से ये नहरुजी ने कहा था, उन्हीं के कारकाल में, तब देश का प्यम रहते उन्होंने, बारा साल हो चुके थे, लेकि हर बार महंगाई कंट्रोल में नहीं आ हो रही हैं, इसी के गीत गाते रहे थे, आधने अधर जी, अब मैं एक और भाशन का हिसा पड़ रहा हूं, जब देश आगे बढ़ता है, तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती हैं, हमको ये भी देखना है, कि जो भी आवशक बस्तु हैं, उनकी कीमत को कैसे थामें, ये किस ने कहा था, हिंदरा गांदी जी ने कहा था, 1974 में, 1974 में, जब देश में सारे तुना ने दर्वाजे ताले लगा दिये तो, लोकों को जैलमा बंद कर दिया था, 30% बहेंगाई थी, 30% अपने भाशन में यहां तक कहा गया था, क्या कहा था, आप चोंग जाएंगे, उन्होंने कहा था, अगर जमीन नहों, यहने कुछ पैदावर के लिए जमीन नहों, तो अपने गमले और कनस्तर में सब्जी उगा लें, यह ऐसी सलाएं, उच्छे पद पर बैठे हुई लेक दिया करते थे, जब देश में, देश में महंगाई को लेकर के दो गाने सुपर हिट हुए थे, हमारी देश में, गर-गर गाए जाते थे, एक महंगाई मार गई, और दूसरा, महंगाई डायन खाये जा, दायन खाये जाते हैं, और यह दोनों गाने, कॉंग्रेज के साथनकाल में आए, महंगाई डबल डिजिट में ती, डबल डिजिट में महंगाई थी, इसको नकार नहीं सकते हैं, फारूपी का सरकार का तर्ग क्या था जी, और संबेदन सिल्टा यह कहा गया था, कि महंगी आइसक्रीम खा सकते हो, तो महंगाई का रोना क्यों रो रहे हो, यह कहा गया था, यह कहा गया था, जब भी कॉंग्रेस आई है, उसने महंगाई को ही मजबुट किया, हादम नियतिक जी, हमारी सरकार ने महंगाई को लगाताम नियंतरण में रखा है, दो दो युद्ध के बावजूत और सौ साल में आए सबसे बड़े संकट के बावजूत, महंगाई नियंतरण में है और हम कर पाए है, अधनिय देख जी यहां पर बहुत गुसा व्यक्तिक किया गया जितना होसे का उतने कठेर सब्द में गुसा व्यक्तिक किया गया उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और ये गुसा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है बस्टाचार पर एजन्सिया एक्सल ले रही है उसको लेकर भी इतना गुसा क्या-क्या शर्ब्दों का प्रयोग किया जा रहा है आदिन्यद्धिक जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था बस्टाचार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यही मांग करता है तकदा एक्शन लो एक्शन लो एक्शन लो और आझ जब प्रस्टाचारियो पर एक्शन लिया जा रहा है तो लोग कि उनका समर्तन में हंगामा करते हैं आधनिय दर्जी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति उपियों के लिए उपियों किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिये उनके कालखें में क्या हुआ पियमेले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये हैं कांग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रूपिये के संपति जब्त की है हमारे कारकाल में एडी ने एक लाग करोड रूपिये के संपति जब्त की देश का लूटा हुआ माल देना ही पड़ेगा और जिनका इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के देर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखे हैं नोटों के देर रोना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश नोटों के धेश डेक डेकर करके चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से यूपिए सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल 10-15 लाख करोड करहा है चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के घोटा ले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है डारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदन एकाउंट आधार मोबाईल उसकी ताकत हमें पहचानी है तीस लाग करोड रुपय से जादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुंच है और अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंतरी ने कहा था कि एक रुपया भेजते हैं पंदरा पैसे पहुंचते है अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाग भेजे हैं अगर उ होता बागी सब कहां चला जाता है हादरिणिया देख जी हमने दस करोड फरजी नाम हटाए है अभी लोग पूतेन पहले इतना आकडा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी व्रवस्ता बनाई थी कि जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योजनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फरजी नाम बंद की है यह जो परिशानी है ने इन चीजों की है पिक रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है अधर्णिय देख जी हमने यह फरजी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड रू चलत हासों में जाने से बचाया है देश के टैक्ट में रहका पाई पाई बचाना और सही काम में लगा इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधिनिय जग जी सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की जरूत है और समाज में भी जो लोग बैठे हैं उनको देखने की जरूत है आज देश का दुर्भाग्य है पहले तो क्लास्रूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कौपी करता था तो वो भी दस दिन तक अपना भूं की से कोई दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जीन पर सिद्ध हो चुके हैं जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए हैं आज बॉसिंग बशिन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं ऐसे चोरों का सारवजनिक जीवन में कहां ले जाना चाहते हो देश को तुम जो सजा हो चुकी हैं मैं ये तो समझता हूं कि आरोब जो हैं उनके लिए तो आप सोच सकते हैं लेकिन जो गुना सित हो चुका है जो सजा कार चुके हैं जो सजा कार रहे हैं ऐसे लोगों का महिमा मंदन करते हो आप कौन सा कल्टर और देश की अबावी पीड़ी को क्या प्रेमा देना चाहते हूं कौन सा रास्ते और ऐसी कौन सी आपकी मजबूरी है और ऐसे लोगों का महिमा मंडर किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग संत्र है मानिया देख जी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिख करते रखें कि यह जो महिमा मंडर का काम चल रहा है उनका वो अपने अपने ही खात में की चिठी पर सिगनेचर कर रहे हैं लोग आदेनिया देख जी जांच करना कि एजेंसियों का काम है एजेंसिया स्वतंत्र होती है और समिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नयाद इसका है और वो अपना काम कर रहे हैं और अदेख जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूँगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी बस्टाचार के खिलाब लड़ाई चलती रहे हैं जिसने देश को लूटा है उनको लौटाना पड़ेगा जिनोंने देश को लूटा है उनको लौटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से बादा करता हूँ जिसको जो अरोप लगाने लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा आधनिय अद्धिक जी देश शुरक्षा और सांति का एसास कर रहा है देश पिछले दस वर्ष की तुलना में शुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डायरे में अपसिम्ता हुआ है लेकिन भारत की जो टारिजम के प्यती जीरो टॉलरंस निती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस निती की तरब चलने के लिए मजबूर होना पूरा है भारत की सेना है सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज भी उनकी ठाक है हमें हमारी सेना के परात्रम पर दर्व होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिच करें मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मनुके सामर्थ को देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दे है इससे मेरे देश की सेना डिमरलाईज होगी ये शपनों में कोई रहते है तो निकल जाए देश के मुड़ को वो खतम नहीं कर सकते और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाषागर कहीं से बूपती है देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम देश में अलग देश बनाने की वकालत करते है जोडने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पड़ा हुआ है क्या इतने टुकड़े करके अभी भी आपके मन को समाधा नहीं हुआ है देश के इतने टुकड़े कर चुके हुआ और टुकड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा कसी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व अभिकास की चर्चा हो रही है परियतन लगातार भर रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहाँ पुरा विश्वाज उसकी चराना करता है कि अर्टिकल 370 को लेकर कि कैसा हुआ बना के रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के लिए समझ से किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बारत के समिधान के अंदर इस प्रकार की दरार करके रख्य हुई थी अगर नहरुजी का नाम लेते हैं तो उनका बुरा लगता है लेकिन कश्मीर को जो समसा है जेलनी पड़ी उसके मूल में उनकी ये सोचती और उसी का प्रणाम है देश को प्रकार प्रकार जमू कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरुजी की गलतियों का बहुत ब आदेनिय देख जी, वो भले गल्टिया करके गए, लेकिन हम मुचिबते जेल करके भी गल्टिया सुधाने के लिए हमारी कोशिच जानी रखे, हम रूकने वाले नहीं हैं, हम देश के लिए काम करने के लिए निकले हुए लोग, हमारे लिए नेशन फास्ट है, आदेनिय देख जी, मैं सभी राजनितिक जलों के नेताओं से आगरत हुँगा, सभी मानने सदोस्यों से आगरत हुआ, भारत के जीवन में बहुत बड़ा आउसर आया है, वैश्विक परिवेश में भारत के लिए बड़ा आउसर आया है, एक नए आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ने का आउसर आया है राजिनिति के अपनी जगा पर होती है आरोब प्रत्यारब अपनी जगा पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है और इसलिए आगे मैं निमंग सर देता हूं आपको कंद से किंदा मिला करके हम देश के निर्माण के लिए देते हुए भी राष्ट देर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावत नहीं है अब इस राह को मत हुआ है मैं आपका साथ मांग रहा हूं महां भारति के कल्यान के लिए साथ मांग रहा हूं आप भिश्व के इंदर जू आफ्वर आया है उस आफ्वर को भुनाने के ल लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ कि इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप लिख करके रखिए आपके हर इट को मैं विक्सिद भारत की नीव मजबूत करने के लिए आपके हर पत्थर तो मैं विक्सिद भारत की जो संप्रों को लेकर करके अपको लेगा हुगा और देश को हम उस सम्रुद्ध की और लेके जाएंगे जितने पत्थर उचालने उचाल लीजिए आपका हर पत्थर भारत के सम्रुद्ध भारत के विक्सिद भारत के सपने को सम्रुद्ध बनाने के लिए हर पत्थर को मैं काम में ले लूँगा ये भी मैं आपको दिविश्वा दिराते हूँ आदे निर्टेग कि चांनता हूँ है साथ्यों की तकलिफ हैं। या लेकिन वो जो कुछ भी बोलते हैं मैं दुखी नहीं होता है और अर्दुकी होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ ये नामदार है हम कामदार है और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही पड़ता है तो नामदार कुछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जनमजात अधिकार मिले हुई है और हम कामदारों को सुनना होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाते रहेंगे आदनिय अद्धक जी आपने बुझे इस तवित्र सदन में आदनिय राजपती जी के बुद्वधन को समर्थन करने के लिए बोलने साव सद्धिया नादनिय राजपती के बुद्वधन को समर्थन देते हुए दन्यवाद परस्टाव पर आभार व्यक्त करते हुए मेरी वानी को जराम देचाओं एंस मेरी वाले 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 की बुद्वधन को